अगर आप सब्सक्राइब कर रहे हो तो बहुत इंपोर्टेंट है सभी सिलाबस में अनलाइसिस करके प्रिपरेशन आपका स्टार्ट करें अगर समय करोगी तो आपको कम समय में ज्यादा टॉपिक कर सकते हो चलिए आज जानते हैं यह पेपर अनलेसिस के बारे में अब देख वक्ति मैंने 10 साल का लास्ट डेटा लेकर आया हूँ जिसमें सब टॉपिक वाइज हमने के टिकराइज किया है कौन से टॉपिक से कितने क्वेशन आ रहे हैं अभी रिसेंट एग्जाम की बाद करें तो पॉइंट से टॉपोलोजी से क्वेशन नहीं था एक भी बट सिक्वेंस ऑफ रियल नंबर से तीन क्वेशन पूछे गया थे सीरीज पे आप देखो लगवग साथ क्वेशन आये इस बार और लिमिट कॉंटिवीटि पे साथ क्वेशन थे टीन थे सीकुएंट शेज़ फंक्शन पर एक भी क्वेशन नहीं था फंक्शन अप से अप्सिरीज पे तीन क्वेशन थे अंसी अगर मैं उसी सब्ट टोपिक के लास्ट येर की बात करू लास्ट येर में भी ते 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 उसके बाद फंक्शन और प्रपर्टीज पर आठ प्वेशन थे लास्ट टाइम आठ पुशन थे इस बार एक भी नहीं था ठीक है लिमिट कॉंटिनिटी की बात करो दो कोशन थे डिफरेंशेबिट पर चार सिक्वेंशन फंक्शन पर एक और फंक्शन इसके बाद फंक्शन प्रपर्टीज पर तीन थे लिमिट कॉंटिनिटी पर एक भी नहीं था दोजर बाइस में डिफरेंशेबिटी पर भी कोई कोशन नहीं था सिक्वेंशन सिरीज फंक्शन पर पाश थे पास तो इस तरहीं बाकिस साल में आप आप देख से करके तो साथ और तिन दस होगे यह सत्रा और यह तीन हमारे कितने होगे बीस तेईस क्वेशन आये थे यह अच्छे खासे नंबर है और आप देख सबके हो सबसे जादा वेटेज रियल को होता है ठीक है उसके बाद हमारा लीनियर आता है देन कम्स हमारा इंटेगल कैल्कुलर्स, इस वीडियो में सीखा कि कैसे आप प्रिपरेशन आपका प्लैन कर सकते अकॉर्डिंग टू यूटेज वेटेज जिस टॉपिक को जादा है उस पे जादा फोकस करें उसको जादा टाइम दीजिए जिन टॉपिक से कम कुशेशन आ रहे हैं उनको कम टाइम दीजिए इस से आपको होगा क्या जो important topic है उन पर आपका ज्यादा command होगा ठीक है hopefully वीडियो अच्छा लगवागा आपके दोस्तों के शेर करें जो भी prepare करें IIT jam exam के लिए and इस विड़ों में इतना ही thank you for watching पल्ग आपके विए थाववाब करें लिए करेंगा जो अच्छा करें लिए निए खिए यरों में लिए में वीडियों में रिए थाववावाभ़ों में जो खिएक दूर देंगा।